प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के bangladesh दौरे ने पश्चिम बंगाल की सियासत में खलबली मचा रखी है। बंगाल के पहले चरण का चुनाव और pm modi का मतुआ समुदाय के तीर्थस्थल का दौरा, भले ही दूरी दो मुल्कों की हो, लेकिन कनेक्शन सीधे मतुआ समाज की आस्था का है।
पश्चिम बंगाल की सियासत में मंदिर मंदिर जाने की कवायद उस दिन भी जारी रहेगी जिस दिन पांच जिलों की तीस सीटों पर पहले चरण के लिए वोट डाले जा रहे होंगे और उस दिन खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी bangladesh के अपने दो दिवसीय दौरे के आखिरी दिन न सिर्फ मतुआ समुदाय के सबसे खास मंदिर जाएंगे बल्कि दूसरी जगह भी मंदिर में जाकर मत्था टेकेंगे और इसके जरिए एक बहुत बड़ा संदेश पश्चिम बंगाल की जनता को देंगे। अब इसका असर कितना पड़ता है मतदाताओं पर, ये देखना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होगा।
बंगाल में मतुआ समुदाय से जुड़ी एक बड़ी आबादी रहती है। ये राज्य की कुल अनुसूचित जाति का पांचवां हिस्सा है। साल दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के मुताबिक बंगाल में अनुसूचित जाति तेईस दशमलव पांच एक फीसदी है। अनुसूचित जाति की आबादी एक करोड़ अस्सी लाख के करीब है। ऐसा माना जाता है कि इसमें पचास फीसदी मतुआ मतदाता हैं। ये बंगाल की सत्तर सीटों पर असर रखते हैं। बंगाल की सियासत में मतुआ समुदाय के महत्व को इस बात से भी समझ सकते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा चुनाव में मतुआ समुदाय के गढ़ बनगांव सीट से चुनाव प्रचार की शुरुआत की थी। इससे पहले प्रधानमंत्री मतुआ समुदाय की सौ साल की बीना पानी देवी से मिलने पहुंचे और उनका आशीर्वाद लिया। बीना पानी देवी को मतुआ समाज में बड़ो मां के नाम से जाना जाता था। जब बंगाल में विधानसभा चुनाव का माहौल बना तो एक बार फिर बीजेपी ने मतुआ समुदाय के गढ़ बनगांव को चुना। पिछले साल नवंबर में अमित शाह मतुआ समुदाय के मंदिर में दर्शन के लिए गए, परिवार वालों से मिले, घर में खाना खाया और यहां के लोगों के लिए वादों का पिटारा खोल कर गए। दीदी भी मतुआ समुदाय के वोट बैंक को खिसकने नहीं देना चाहती। अमित शाह के दौरे के अगले ही महीने ममता बनर्जी ने बेदगांव का दौरा किया और मतुआ समुदाय के लोगों के बीच पहुंचकर उनका दिल जीतने की कोशिश की। माना जाता है कि पहले ये समुदाय लेफ्ट को समर्थन देता था। लेफ्ट की ताकत बढ़ाने में मतुआ महासभा का भी बड़ा हाथ रहा, लेकिन लेफ्ट के शासन में उन्हें वो सब नहीं मिला, जिसके बाद ममता बनर्जी ने मतुआ के वोट बैंक में सेंध लगाई। ममता ने पहली बार इस समुदाय को एक वोट बैंक के तौर पर विकसित किया। वो ममता ही थी जो पहली बार बड़ो मां के परिवार को राजनीति में लेकर आई।
साल दो हज़ार चौदह में बीना पानी देवी के बेटे कपिल कृष्ण ठाकुर ने तृणमूल कांग्रेस के टिकट पर बनगांव लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और संसद पहुंचे। साल दो हज़ार पंद्रह में कपिल कृष्ण ठाकुर के निधन के बाद उनकी पत्नी ममता बाला ठाकुर ने उपचुनाव में तृणमूल कांग्रेस के टिकट पर यह सीट जीती थी। लेकिन दो हज़ार उन्नीस आते आते समीकरण बदलने लगे। बीजेपी के सी ए ए और एन आर सी के कार्ड ने मतुआ समुदाय के लोगों का रुख कमल की तरफ खिसका दिया। राज्य की बयालीस लोकसभा सीटों में दस सीटें आरक्षित हैं। इनमें से चार सीटों पर बीजेपी को जीत मिली थी। वहीं विधानसभा चुनाव की बात करें तो उत्तर चौबीस परगना और दक्षिण चौबीस परगना क्षेत्र के आसपास आने वाली चालीस सीटों पर मतुआ समुदाय का सीधा असर है। दो हज़ार सोलह चुनाव में टी एम सी को मतुआ बहुल इक्कीस में से अठारह सीटों पर जीत मिली थी। वहीं सी ए ए कानून आने के बाद बीजेपी को इन इक्कीस सीटों में से नौ पर अच्छी बढ़त मिल गई। दरअसल मतुआ समुदाय के लोग bangladesh से बंगाल आए थे। ऐसे में इनके सामने नागरिकता एक बड़ा मुद्दा रहा है और अब बीजेपी ने नागरिकता कानून का ऐलान किया तो इस समुदाय ने बीजेपी को हाथों हाथ लिया।
अच्छा, ये बताइए, पश्चिम बंगाल में चुनाव हो रहा है तो आप लोगों की भी नजर होगी कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, क्या लग रहा है वहां पर इलेक्शन?
ইলেকশন ইলেক
हाँ, west bengal election,
এটা আমরা চাই সে মোদি আবার আসুক, আমাদের জন্য ভালো হবে আরো।
मोदी जी आना चाहिए वहां पर।
बीजेपी बीजेपी আবার
হ্যাঁ হ্যাঁ,
बीजेपी ए बार
পশ্চিমবাংলায় আবার মানে সরি ইন্ডিয়াতে আবার बीजेपी ক্ষমতায় আসবে। মানে এবার আমাদের
क्यों चाहते हैं आप लोग? सी ए ए के मुद्दे को लेकर बीजेपी ने प्रॉमिस किया है कि आप लोगों को नागरिकता दी जाएगी, इस वजह से वहां पे रहने वाले लोगों के लिए आप चाहते हैं?
আমাদের মতুয়া মতুয়াদের মাঝে তিনি আসতেছে, এতে আমাদের মতুয়া সমগ্র মতুয়ারা সারা বিশ্বের মতুয়ারা মানে তার প্রতি একটা শ্রদ্ধা রেখে এবং তার দলকে সম্মান জানিয়েই তার দলে করবে, ভোট দিবে।
अच्छा,
আশা আমরা আশা করছি এটা প্রত্যাশী।
आपको भी आशा है बीजेपी या T M C?
Yes.
BJP.
BJP ने बड़ो मां के छोटे बेटे मंजुल कृष्ण ठाकुर को बीजेपी में शामिल किया। दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी ने मंजुल कृष्ण ठाकुर के बेटे शांतनु ठाकुर को बनगांव से टिकट दिया और वो जीतकर सांसद बन गए। अब मोदी के bangladesh दौरे पर सांसद शांतनु ठाकुर भी pm modi के साथ गए हुए हैं।
আচ্ছা, আসলে এই ভোটটা, তাই না, ভোট যাকে যে যাকে দেবে এটা তার ব্যক্তিগত ব্যাপার, মন্তব্য করা আমার মনে হয় সমীচীন নয়। এটা যার যেটা ভালো লাগে সে সেই তাকে ভোট দেবে। কিন্তু একথা নিশ্চিত রূপে বলা যায় যে ওড়াকান্দি ঠাকুর বাড়িতে ভারতীয় প্রধানমন্ত্রী, উনি বিজেপির শীর্ষ পর্যায়ের একজন নেতৃত্ব দানকারী, উনি ঠাকুর বাড়িতে আসলে ইন্ডিয়ার যারা মতুয়া, পশ্চিমবঙ্গ সহ বিভিন্ন রাজ্যে যে মতুয়া ভক্ত আছে, মতুয়া ভোটার আছে, এরা নিঃসন্দেহে আমি বলতে পারি কে কাকে ভোট দেবে তার ব্যাপার হলেও তাদের মনের মণিকোঠায় একটা জায়গা করে নেবেন মোদিজি, এটা আমার কাছে মনে হয়।
बंगाल में दौरे के बाद अब pm modi ने मतुआ समुदाय के तीर्थ स्थल में दर्शन का फैसला किया है। भले ही मुल्क bangladesh हो, लेकिन इसका सीधा असर बंगाल चुनाव में पड़ सकता है।
west bengal में इलेक्शन चल रहे हैं, बीजेपी टीएमसी किसकी वहां सरकार बननी चाहिए?
हाँ, बीजेपी का सरकार बनना चाहिए।
west bengal में बीजेपी की सरकार बननी चाहिए, क्यों?
मैंने अपना खुद से चाहता हूँ।
चुनावी मौसम में टीएमसी से लेकर बीजेपी तक हर कोई मतुआ समुदाय को अपनी ओर खींचने की कोशिशों में लगा हुआ है। मतुआ समुदाय से जुड़े कई ऐलान राजनीतिक पार्टियों ने किए हैं। ममता ने मतुआ समुदाय के लिए दस करोड़ रुपए के एक विकास बोर्ड की घोषणा की। बौरी और बागड़ी दलित जातियों के लिए पांच पांच करोड़ के अलग विकास बोर्ड भी बनाए। ममता सरकार ने दो हज़ार बीस इक्कीस के बजट में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के वृद्धों को पेंशन के लिए तीन हजार करोड़ रुपए की राशि दी है। वहीं बीजेपी ने मतुआ समुदाय के लोगों को सी ए ए के तहत नागरिकता देने का ऐलान किया। लोक गायकों की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए भत्ता देने का वादा किया। बंगाल के चुनाव में एम फैक्टर का जोर है। ममता, मोदी, मुस्लिम और मतुआ, जहां इस बार मतुआ बंगाल की दिशा तय करने में अहम रोल निभाने वाले हैं। गोपालगंज bangladesh से चित्रा त्रिपाठी के साथ आज तक ब्यूरो।